स्वागत है दोस्तों आपका एक नई वीडियो में। आज मैं आपको सिखाऊंगा Kine Master पे बेसिक Editing. तो काफ़ी टाइम के बाद मैं वीडियो डाल रहा हूँ क्योंकि मेरे पास टॉपिक नहीं थे और उलझुल से टॉपिक डालने पे आपका भी टाइम वेस्ट, मेरा भी टाइम वेस्ट, क्योंकि व्यूज़ नहीं आते और आपको पसंद नहीं आती। तो इसलिए मैं अब डाल रहा हूँ एक नए टॉपिक के साथ, मतलब video editing के साथ। तो बेसिक Editing तो लोगों को आती ही है, पर मैंने सोचा एक बार फिर भी बता देता हूँ क्योंकि कई बारी चेंज आ जाता है। तो सबसे पहले बेसिक Editing में आता है ये टाइमलाइन। सबसे पहले नॉलेज होनी चाहिए हमें क्या कर रहे हैं हम। तो ये टाइमलाइन होती है जहाँ पे वीडियो आती है। तो यहाँ पे मैंने दो वीडियो लगाई हुई हैं, स्टॉक स्टॉक वीडियो है। अगर आपको पता करना है कि मैंने स्टॉक वीडियो कहाँ से लाई तो कमेंट में ज़रूर बताना कि मैं उस पर वीडियो बनाऊँ या नहीं। तो यहाँ पे हम वीडियो सेलेक्ट करते हैं। मैंने पहली वीडियो सेलेक्ट करी है और यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आ गए हैं। ये सारे बेसिक Editing में आते हैं, इनमें से कुछ एडवांस में है और कुछ इसमें मॉडरेट में है, मतलब नॉर्मल लेवल में, ज़्यादा एडवांस भी नहीं, ज़्यादा बेसिक भी नहीं। तो यहाँ पे पहला फीचर है ट्रिम का। अब ये जो हमारा रेड बार है इसको हम थोड़ा आगे पीछे करेंगे तो यहाँ पे हमें ऑप्शन मिल जाते हैं। इससे पहले जब लेफ़्ट साइड पे ही था तो ऊपर तीन हाईलाइटेड नहीं है, सिर्फ एक ही हाईलाइटेड है। तो हम इस बार को थोड़ा सा आगे ले आते हैं। यहाँ पे पहला है trim to left of play head, मतलब लेफ़्ट वाला पार्ट कट जाएगा सारा, कुछ इस तरीके से। इसको अंडू करता हूँ मैं, फिर दोबारा आगे आता हूँ। अगला ऑप्शन है trim to right of play head, मतलब राइट वाला पार्ट कट जाएगा, कुछ ऐसे। दोबारा से पीछे जाता हूँ, अंडू करता हूँ। अगला ऑप्शन है स्प्लिट एट प्ले हेड, मतलब ये दो हिस्सों में बांट देगा वीडियो को। अब हम दोनों को अलग-अलग तरीके से एडिट कर सकते हैं। मैं चाहता हूँ इसको हल्का सा आगे बढ़ा दूँ और इसको, इसमें तो कुछ है ही नहीं, अब इसको चला के देखते हैं। ओह सॉरी, मैंने चला के नहीं दिखाया था। तो वीडियो, ये वाली वीडियो कुछ इस तरीके से दिखती है, आप देख लो। ओके, तो ये कुछ इस तरीके से दिख रही थी वीडियो। अब मैं स्प्लिट वाले ऑप्शन का यूज़ करता हूँ, यहाँ पे स्प्लिट करा। अब मेरे पास एक वीडियो की दो वीडियो हो गई हैं, तो इसको मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा आगे बढ़े और रिपीट हो जाए। तो अब ये वीडियो कुछ इस तरीके की दिखेगी, ये देखो यहाँ पे रिपीट मारेगा। तो ये एडिट, ये स्प्लिट करके हम इसको एडिट कर सकते हैं अलग-अलग बना के। और अगला ऑप्शन है split and insert freeze frame. अब इसमें क्या होगा, जहाँ पे मैं ये करूँगा वहाँ पे एक पॉज आ जाएगा और एक फ्रीज हो जाएगी फ्रेम, थोड़ी देर तक वही फ्रीज फ्रेम चलेगी और दोबारा कंटिन्यू हो जाएगी वीडियो। तो मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया है। तो जैसे मैंने कहा वीडियो धीरे धीरे चल रही है, जैसे चलती है उसके बाद एकदम से स्टॉप हो जाएगी कुछ देर तक, चार या तीन सेकंड के लिए, और उसके बाद दोबारा से कंटिन्यू हो जाएगी वीडियो। ये है लास्ट ऑप्शन का फीचर।
तो इसको वापस अंडू कर देता हूँ मैं, क्योंकि मुझे नहीं चाहिए ये। इसके बाद यहाँ पे है ये starting position and ending position, मतलब पैन एंड जूम की हमें स्टार्टिंग पोजीशन कैसे दिखानी है। तो इसको काफ़ी बढ़िया तरीके से दिखा सकता हूँ मैं। तो मैं इसको दोनों हाथों से, दोनों फिंगर से जूम कर रहा हूँ और इसको सेलेक्ट करना। अगर मैंने इसको सेलेक्ट करा हुआ है तो मतलब स्टार्टिंग पोजीशन और एंडिंग पोजीशन सेम रहेगी, पर मैं नहीं चाहता कि दोनों सेम रहें क्योंकि कुछ दिखेगा ही नहीं। तो इसको मैं ऑफ कर देता हूँ और अब मैं एंडिंग पोजीशन को सेलेक्ट करता हूँ और वापस इसको स्क्रीन में ला देता हूँ मैं कुछ ऐसे। तो अब इसको प्ले करके दिखाता हूँ मैं। तो ये कुछ इस तरीके की वीडियो आई है। वाह, मेरे को खुद नहीं लगा था इतनी अमेजिंग बन जाएगी, पर बन गई है दोस्तों। तो अगले फीचर पे चलते हैं, ये है वॉल्यूम का। तो इसमें वॉल्यूम छोड़ो इसको, क्योंकि इस वीडियो में इस वीडियो में कोई ऑडियो ही नहीं है, तो इस ऑप्शन को छोड़ ही देते हैं हम। जब ऑडियो की बारी आएगी तब फिर कभी करेंगे। यहाँ पे है क्लिप ग्राफिक। क्लिप ग्राफिक थोड़े से मतलब कि कैसे दिखाते हैं, जो आगे टाइटल वाइटल आते हैं वो सब है यहाँ पे। तो एक सेलेक्ट करके दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखो यहाँ पे ट्रेन जा रही है, उसके ऊपर टाइटल लिखा हुआ है। कोई और सेलेक्ट करता हूँ मैं, ये क्या है, यहाँ देखो आप गुब एयर हॉट एयर बलून आया, यहाँ पे प्लेन आया। आगे अगला सेलेक्ट करता हूँ मैं, ये कुछ पुराने टाइप का है, ये कुछ इस तरीके का है स्टेज शो की तरह। तो खैर ऐसे और भी हैं, ये तो डिपेंड करता है कि कहाँ पे कौन सा सेलेक्ट कर रहे हैं हम। अरे बैक जा यार, बैक हो जा। हाँ, तो यहाँ पे नन छोड़ देते हैं अभी इसको, क्योंकि हमें ज़रूरत नहीं है। आगे यहाँ पे है स्पीड। स्पीड भी बेसिक में आता है क्योंकि हम एडिट तो कर ही सकते हैं स्पीड को। अब उसको कैसे एडिट करना है वो एडवांस में आता है कि हमें कैसे स्पीड दिखानी है। फ़िलहाल के लिए मैं सिर्फ इस वीडियो की स्पीड बढ़ा रहा हूँ, तो 1.9 तक ही हम बढ़ा सकते हैं, मतलब आगे भी बढ़ा सकते हैं, पर वो फिर प्रीव्यू में ढंग से नहीं आएगी वीडियो में। देखो यहाँ पे मैं इसको 2.5 कर दिया तो यहाँ पे एक मैसेज आ गया, वीडियो क्लिप में stutter during preview at speed higher than 2x, once saved your video will play normally. Save होने के बाद नॉर्मली चलती है, पर मेरे को तो आपको प्रीव्यू में ही दिखाना है, तो इसको मैं 1.9 रख रहा हूँ और स्पीड बढ़ा और चला के दिखाता हूँ आपको। ये कुछ इस तरह से आया है स्पीड में, काफ़ी बढ़िया लगा मेरे को। तो फिर खैर अब इसको नॉर्मल कर देते हैं, मैंने 1 सेलेक्ट कर दिया स्पीड को वापस। और यहाँ पे आपको पता ही है रिवर्स करने पे वीडियो उल्टी हो जाएगी।
रोटेट एंड मिररिंग में क्या है, रोटेट में एक सेकेंड, ओके यहाँ पे दिखाता हूँ मैं आपको। मैं इसको मिरर करता हूँ तो ये आगे पीछे चेंज कर लेंगे, अपनी साइड चेंज कर लेगा ये। और इस वाले ऑप्शन को क्लिक करता हूँ तो ये अप अपसाइड डाउन हो जाएगा। तो रोटेट में ये कुछ इस तरह चेंज हो जाएगा। लेफ़्ट साइड में 90 डिग्री, ओ हाँ, 90 90 डिग्री चेंज हो रहा है और इसमें राइट साइड में 90 90 डिग्री चेंज होगा। तो खैर वीडियो को फटाफट से ख़त्म करने का वक्त आ गया है। यहाँ पे कलर फिल्टर है, जो भी हम कलर सेलेक्ट करेंगे वैसा कलर आपको दिख जाएगा। ये देखो नेगेटिव नहीं, नेगेटिव तो ये है, वो ब्लैक एंड वाइट नेगेटिव था, कोई बात नहीं। तो आप समझ गए होंगे कलर फिल्टर। अब यहाँ पे एडजस्टमेंट में है एडवांस कलर फिल्टर, मतलब यहाँ पे कुछ एडवांस लेवल होता है, उसको मैं अभी नहीं छेड़ूंगा। ई क्यू में ये ऑडियो के लिए होता है, यहाँ पे है वॉल्यूम एनवलप, ये भी ऑडियो के लिए होता है, रिवर्ब भी ऑडियो के लिए होता है, वॉइस चेंजर ऑडियो के लिए होता है। ये विजिनेट, ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। अब देखो हल्का हल्का ऊपर और नीचे ऑप्शन, सॉरी डार्कर सा आ गया होगा, नहीं देखा, नोटिस नहीं करा। ये देखो मैंने हटा दिया है, वापस लगा दिया। आपको हर साइड में हल्का हल्का सा डार्क डार्कनेस आ गई होगी, देखा होगा। हाँ, तो यही है विजिनेट। ये थोड़ा सा सिनेमैटिक सा इफेक्ट लाता है, अगर थोड़ा सा सिनेमैटिक बनाया जाए, उसकी बात हम बाद में करेंगे, अभी फ़िलहाल के लिए इतना ही रखते हैं इसको। और ये एक्सट्रैक्ट ऑडियो, अगर आपके वीडियो में कोई ऑडियो है उसको निकालना चाहते हो ताकि आप किसी और में लगा सको, इस छोड़ो, इसको बाद में बात करेंगे, ये भी ऑडियो से रिलेटेड है। अगला है इन्फॉर्मेशन, ये आपकी फ़ाइल की इन्फॉर्मेशन देगा कि कितने फ्रेम रेट पर है, इसमें डेट क्या थी जब आपने डाउनलोड करा या कहाँ से आई तब की date, file format, resolution, frame rate, duration और जो भी। तो खैर बेसिक Editing में फ़िलहाल के लिए इतना ही था। मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में। जाते जाते वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर जाना। थैंक यू दोस्तों।